के नेक्स्ट टपीक हम यह अपटे हैं Asmosis में जो है Resorption. शह्में आपुनल्श में Osmosis को हम कुछ 발생 से कह समझते हैं कि कैसे आपूसिश को बेल तर समसhtे हैं इसके लिए हम एक फनाल लेंगे, वही फनाल जिस से हम hina- water को डालते हैं या मिटी तेल को डालते हैं वही फऌनल को हम Inverted Position में हमने या Poss waren कर दिया और इसको एक Stanley से फिक्स कर दिया और यहां एक Birka है a- Beaker के अंदर इसे dip कर दिया लेइन उस dip करने पहले इस फ़नल को हमने semi permeable membrane से बांदिया, एकदम tightly बांदिया, और बांदने के बाद, इस funnel के अंदर हमने एक solution डाल दिया, सबोस्थ, बैटर अब समझते हैं, जैसे रजगुले का पानी, यानि चाश्नी, चाश्नी को हमने इसके अंदर डाल दिया, सबोस्थ, जैसे रजगुले का पानी, इसमें सुगर भी है, प्रस वाटर भी है, तो ये एकदम गाढ़ा सुगर solution होगा, और इसको जो फ़नल से बान दिये, तो ये बाहर में जाएगा, और इसको फिर एक वैसल में ले लेंगे, उस वैसल में पानी होगा, प्योर वाटर, अब इस सेम एपरेटर्स को, अरेंजमन को, हम इस तरह से दो घंटे या तीन घंटे हम छोड़ दें, तो क्या चेंज ये लेवल, सटनली थोड़ा सा राइस कर जाएगा, और ये वाटर का लेवल यहां तक पहुंच जाएगा, तो ये जो लेवल, इंक्रीस किया, फ्रॉम एक्स टो पाई, ये क्यों करेगा, चलिए सो समस्ते, तो ये हुआ क्या, जैसे हमने भी बताया, ओस्मोसिस का, मुवम आथ मॉल्यक्यूल, और और मॉल्यख करीज्दा, जैसे हमारा जो सॉल्व कालव, uchaid करेगा, तो सल्व कालошब मॉवमेंट मॉल्यक्यूल, फ़ हमारा अउलवाटर हो जाएगा, और अंभश लेवल, तो सॉल्वêu, जो मॉवमेंट होगा, ये वो होगा, ये वाटर जो हे स जब कि बाहर वाला solution है वो diluted है और अंदर में concentrated solution है water के number of molecules अंदर में कम है जब कि बाहर में ज्यादा है तो movement जब भी होगा वो बाहर से अंदर करेगा और ये increase करते करते हमारा level x से level y में increase कर जाएगा और इसे कहेंगे increase और इसके फिर बात में process पढ़ेंगे end osmosis x osmosis तो अभी वैलिस को होना है समझते है x से ये y करेगा अगर इस system को हमने देख लिया क्या अगर हम ऐसा कहें कि हमने इसकी अगर funnel की pipeline और बड़ी कर दी बहुत देर लंबी कर दी तो क्या ये इस तरह का increase करते जाएगा जब तक दोनों का solution बराबर ना हो जाए तो इसके लिए एक point है osmotic pressure अब ये osmotic pressure क्या है तो osmotic pressure को ऐसे समझते है suppose water के molecule यानि कि solvent molecule ज़्यादा है बाहर में outside में ज़्यादा है और inside में कम है तो ये बाहर से अंदर move तो करेगा लेकिन एक certain time period होगा या certain number होगा जिसके बाद ये move नहीं करेगा इसी को कहेंगे osmotic pressure और ये जो इसलिए के लिए question आएगा how long does osmosis continues भले इसमें दोनों के concentration as a practical point of view दोनों के concentration तब तक आने चाहिए तब तक movement होना चाहिए जब तक solvent molecule दोनों साइट बराबर ना हो जाए लेकिन इस जगर ऐसा नहीं होगा कभी-कभी ये pressure पे भी depend करता है अगर ये funnel लंबा है और बाहर में water का concentration ज़्यादा है लेकिन फिर भी जब तक अगर दोनों equal नहीं होगा तब तक ऐसा काम होगा ऐसा movement होगा ये जोरी नहीं है ये depend करेगा osmotic pressure के उपर तो ये जो इसके लिए जो question आ रहा है osmotic pressure तो हम ये कहेंगे जो water के जो column के अंदर है उस हम कहेंगे column pressure तो जितना ज़्यादा column pressure बढ़ेगा osmosis का जो level है वो उतना decrease करेगा और ये decrease जो करेगा ये osmotic pressure को determine करेगा तो अगर हम एक लाइन में osmotic pressure को define करेंगे तो इसका होगा the minimum amount या the minimum pressure that is required to apply or to prevent the passage of pure solvent into the solution through a semi-permeable membrane ये हमारा हो गया osmotic pressure next अगर कही कही question just opposite कर देता है कभी-कभी इस funnel के अदर water दे देगा और outside atmosphere में sugar solution डाल देगा उस समय इसका concentration इसके भी answer ये नहीं होगा उस समय ये level suppose इस समय हमारा ये हो गया solvent ये second condition है बाहर में अंदर इसके funnel के अंदर solvent है और बाहर solute यानि इसमें sugar solution है इस समय ये rise में करेगा क्योंकि movement जब भी होगा water sugar की तर जाएगा इस condition में ये level बाहर चले आएगा और ये level x से z level हो जाएगा तो ये depend करेगा कि question किस तर से आता है इसको आप देख लिजएगा next हम देखते है x osmosis दूसरा है end osmosis हम इसको indo osmosis नहीं कहा रहे है अगर indo होगा तो यहाँ double होग जाएगा end osmosis यहाँ end osmosis and x osmosis x means removal जैसे हम ये समझें कि x pm x cm x husband means x यानि पहले था यानि अंदर से चला गया तो इसको कहेंगे x osmosis means जैसे इस condition में हमने movement देखा बाहर से अंदर end osmosis तो यह और यहाँ से water बाहर गया तो जो अंदर से जब बाहर जाएगा तो इस movement को कहेंगे x osmosis और जब बाहर से अंदर आएगा यसे कहेंगे end osmosis एक्स ऑस्मसिस तुरिशों डिपाइन क्या करेंगे आउट्वार्ट दिफूशन ऑफ वाटर थू ए सेमी पर्मेबल मेंब्रेन वें दर स्राउंडिंग अट्मोस्फेर और कंडिशन या सॉलुशन इस मोर कंसंट्रेट मींस सारा का सारा डिपेंड करेगा नंबर ओफ कंसंट्रेट सॉलुशन या सिंसेट मोलकेबल तो अगर ऐसा होगा तो जैसा किसमें अब देख रहे है इस एक्स जाथ होगा स्रिंकेज अफ दी सैल का लेकिन इंड उसमोशन ने इसमें इसमें एक्स से वाइइंटर इंटिस किया था semi-permeable membrane when surrounding solution is less concentrated is conditionally swelling of cell hum observe currently that's all